जेहन्द मैं लजी खतरी और आप देख रहे हैं राजस्थान में तेजी से बढ़ता हैं एम्टी टीवी इंडिया और आज बात इंटरनेट को लेकर सुप्रीम कोट के निर्देश की सुप्रीम कोट ने शुकरवार दस जनवरी को जम्मू कश्मीर में अस्पतालों श्यक्षनिक संस्थानों जैसी सभी जरूरी जगहों पर इंटरनेट सेवा बहाल करने का निर्देश दिया है मायरा फैशन्स एन एक्स्क्लूजिव रेंज ओफ डिजाइनर कलेक्शन स्वामी कॉंप्लेक्स आनवगामौल अजमेर यानि देश देते हुए शीष अदालत ने कहा कि इसमें कोई संदेयन नहीं है कि एक लोगतांतरिक विवस्था में बोलने की सवतंतता अनिवारे तत्व है इंटरनेट का उप्योग करने का अधिकार अनुच्छेत 19.1.1 के तहत एक मौलिक अधिकार है यानि कि सुप्रीम कोट ने यह तैक कर दिया है कि इंटरनेट आपका मौलिक अधिकार है और अब इस मौलिक अधिकार के साथ ही देश की उन तमाम राज्यों की सरकारों पर दवाब बनेगा जो की बिना वजह से अलग-अलग इलाकों में इंटरनेट बंदी करते आए हैं इस फैंसले के साथ ही आज आज आपको कुछ महत्वपून जानकारी भी हम दे रहे हैं लेकिन उससे पहले आपसे पूछते हैं कुछ सवाल क्या आप जानते हैं कि समिदान का नुच्छेद 19 आखिर है क्या और इसके तहट हमें कौन से अधिकार मिले हुए और क्या आप जानते हैं कि देश के एक राज्ये ने करीब 3 साल पहले ही इंटरनेट को मूलभूत अधिकार गोशित कर दिया है भारतिय समिदान का नुच्छेद 19 भारत के नागरिकों के लिए कुछ चीजों की सवतंदता की बात करता है नुच्छेद 19-1 के तहट ये हमारे मौलिक अधिकार हैं जिने हमसे कोई भी नहीं चीन सकता सुप्रीम कोट ने इसी मौलिक अधिकारों के तहत अब इंटरनेट को भी बता दिया है अनुचेद 19.1.A के तहत सभी नागरिकों को अभिव्यक्ति की सौतंदता का अधिकार है अनुचेद 19.1.B के तहत बिना हतियार किसी जगह शांती पूर्ण इकटा होने का अधिकार सभी लोगों को मिला हुआ है अनुचेद 19.1.C के तहत संग या संगठन बनाने का अधिकार हमारा समिधान हमें देता है अनुचेद 19.1.D के तहत आपको भारत में कहीं भी सवतंतर रूप से घूमने का अधिकार प्राफ्थ है अनुचेद 19.1.E के तहत भारत के किसी भी हिस्से में रहने और बसने का अधिकार आपको समिधान देता है इसके साथ ही अनुचेद 19.1.G आपको कोई भी व्यवसाय पेशा अपनाने या व्यवपार करने का अधिकार भी देता है भारतिय स्वमिधान का अनुच्छेद एक जहां मौलिक अधिकारों की बात करता है वहीं अनुच्छेद 19-2 के तहट इन अधिकारों को किस तरह से सीमित किया जाए ये बताया गया है अनुच्छेद 19-2 में कहा गया है कि अभी व्यक्ति की सुरक्षा, संप्रभुता और अखंड़ता को नुकसान नहीं होना चाहिए इन तीनों चीजों के सनक्षन के लिए अगर कोई कानून है या बन रहा है तो उसमें भी बादा नहीं आनी चाहिए और इन सब के बीच सुप्रीम कोर्ट तो अब इंटरनेट को मौलिक अधिकार बताया है लेकिन भारत का एक राज्य ऐसा है जिसने अब से करीब तीन साल पहले ही इसे लोगों का मूलभुत अधिकार गोशित कर दिया था और वो देश का सबसे सिक्षेत राज्य केरल है दरसल मार्च 2017 में ही केरल ने हर नागरिक के लिए भोजन पानी और शिक्षा की तरह इंटरनेट को भी मौलभुत अधिकार की शिवर्णी में रखा था अपने बजट में इस राज्य ने करीब 20 लाख गरीब परिवारों तक इंटरनेट की सुविधा पहुचाने के लिए योजना भी बनाई थी और फंड भी आउंटिद किया था इसके तहट केरल में फाइबर उप्टिकल नेटवर्क पर योजना पर करीब 1548 करोड उपे खर्च किये जाएंगे योजना को पूरा करने में का लक्ष्य 2020 तक रखा गया है अब ऐसे मैं आपको अपनी सरकारों से इंटरनेट जैसी मौली का दिकार पर खुलकल आजादी मांगनी चाहिए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो MTTV इंडिया के पेज को फॉलो करें और अगर ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो वहाँ सब्सक्राइब करें वीडियो जर्नलेस राजवीर सिंग के साथ मैं ललित खतरी